नोगरी के लिए मरनना त्यार हो रहे हैं और सरकार जाग नहीं लिए यह सिश्चियाद है यान सरकार की लिए होगा बहुत साथ में तिलाड याद में यह आलाद हो रही है नमस्कार आप देख रहे हैं समाचार कैरी और यह वीडियो जो आप देख रहे हैं यह उन खिलाडियो की है जो ग्रूप D की भरती के लिए पिछले एक महीने से लगातार धरने पर बैठे हैं और सरकार से अपनी जोइनिंग की मांग कर रहे हैं इस वीडियो में हर एक आसू उन गरीब परिवार का है जिसके लिए खटर सहाब ने और सरकार में बैठे अधिकारी अशोक खेमका ने 25-25-2018 को एक खेल नीती बनाई थी बावदूद उसके उस खेल नीती का इन पर कोई फाइदा नहीं हुआ इनकी किस्मत को दोश्ट दे की 2018 में जो 18,218 बर्ती निकाली गड़ी थी उसमें खेल कोटा डी ग्रूप की 1518 सिटे थी इसमें एक बाद जीन उप्तुना होने के कारण भाजपा की बड़ी जीत हुई थी जिसके बाद काफी बर्तियों पर बिना काग वेडिशन या नई खेल नितिये नुसार खेल कागज नहीं थे वह जुआइन हो गये हैं उसके बाद हरियाना एबम पंजाब हाई कोर्ट ने इनके हको को देखते हुए उनको भार कर दिया और उसके बाद जिस भी ब्हारती ने खेल कोटा से पेपर दे रखा था उससे भी डोकुमेंट वेडिशन के लिए हधियाना करमचा रिचेन आयोग द्वारा बुलाया गया परवरी 2022 में लेकिन सरकार के अधिकारी इनको मुख्य सूची में ना मांद कर वेटिंग लिस्ट का रूल थोप रहे थे मुख्यमंत्री के परधान सचीव डियस धेसी ने सीएम नोट लगा कर क्लियर कर दिया था कि वे मुख्य सूची के बच्चे हैं और 2019 तग उन्हें जॉइनिंग मिलनी थी लेकिन H.S.S.C. की गलती के करण आज ये आमरण अंशन करने को मजबूर हो गए और वीडियो के माद्यम से आप देख रहे हैं आमरण अंशन पर ये बैठे स्पोर्ट के एक खिलाडी जो लगातार पिछले कई दिनों से सरकार से गुहार लगा रहे हैं कि 2018 में जो बर्किया निकली थी हमें उसमें जॉइनिंग दे दो लेकिन सरकार के कानों पर जू तक देख रही पिछले लगातार एक महीने से बैठे ही है स्पोर्ट के खिलाडी जो अब बिमार होने लगे हैं बेहोश होने लगे हैं और लगातार दिने अम्बूलेंस की जरुत पड़ती है वीडियो में आप देख रहे हैं किस तरह से आमरण अंशन पर बैठे है खिलाडी बेहोश हो गए हैं और अब इन्हें उठाकर एंबूलेंस में डाला जा रहा है तकि इनका बहतर उपचार किया जा सके वीडियो के माध्यम से आप देख रहे हैं लगातार सरकार से बहार लगा रहे हैं अपनी मांगों को लेकर फिछले एक महीने से आमरण अंशन पर बैठ किया जो है 2018 में निकली थी 2018 से लेकर 2023 तक का समय हो चुका है लेकिन अब तक इनको इनकी ज्वाइदिंग नहीं मिली है इनको इनका हग नहीं मिला है इस वीडियो को देखकर आपके क्या विचार है आपके मन में क्या है कमेंट बोक्स में अवश्य बचाए क्या दोहजार 24 नजदीक है कि आप इनका जो हक है वो मिलने की संभावनाएं है या फिचरे एक महीने से जिस तरह से आंदुनलार्ण पर बैठे हैं इसी तरह से कब तक इन यहां बैठना पड़ेगा कमेंट बोक्स पर अपनी राय अवश्य दे